नमस्कार दर्शकों, jyotish tantra चैनल पे आपका हार्दिक स्वागत है। दर्शकों, आज हम बात करने वाले हैं कि पुत्र प्राप्ति के लिए हम दिव्य खीर कैसे बना सकते हैं। दर्शकों, वैसे तो मैंने चैनल पे कई पुत्र प्राप्ति के प्रयोग बताए हुए हैं, उनमें से प्रत्येक प्रयोग, प्रत्येक औषधि पुत्र प्राप्ति में एक खास स्थान रखती है। आज ऐसा ही हम प्रयोग लेकर आए हैं जो केवल महिला एक बार ही कर सकती है। यह दर्शकों पूर्णिमा का प्रयोग होता है। पूर्णिमा की रात को ये प्रयोग किया जाता है। हम कह सकते हैं कि ये जो दिव्य खीर बनाई जाती है वह पूर्णिमा की रात्रि को बनाई जाती है और उस समय ही खाई जाती है। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि हमें इस खीर के लिए क्या-क्या सामग्री की ज़रूरत पड़ेगी, क्या-क्या सामान की ज़रूरत पड़ेगी। सबसे पहले हमारे पास में इक्यावन शिवलिंगी के बीज होने चाहिए जो शुद्ध हों। शुद्ध कैसे? जो स्वस्थ हों, कीड़े लगे हुए नहीं होने चाहिए और कच्चे बीज नहीं होने चाहिए, पके हुए बीज हों, स्वस्थ बीज हों। वो इसलिए ताकि आपको जो है उसका भरपूर लाभ मिल सके। जो इन बीजों में गुण होते हैं वो एक स्त्री को पूर्ण रूप से प्राप्त हो सकें। इसके बाद एक चम्मच अश्वगंधा की ज़रूरत पड़ती है। अश्वगंधा आप मार्केट में किसी भी कंपनी की ले सकते हैं, नहीं तो खुली भी मिलती हैं, वो भी आप ले सकते हो, किसी भी कंपनी की ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अश्वगंधा एक गर्म प्रवृत्ति की, गर्म प्रकृति की एक औषधि है और ये दर्द में, ये दर्द में काम आती है, गर्भधारण में काम आती है, पुत्र प्राप्ति में काम आती है और किसी को ठंड अधिक लगती हो उसमें भी ये काम आती है। लेकिन अगर किसी को अल्सर की प्रॉब्लम है तो उसे अश्वगंधा नहीं खानी चाहिए। लेकिन एक दिन में कोई दिक्कत नहीं है, अगर पुत्र प्राप्ति को ले रहे हो, पुत्र प्राप्ति के लिए प्रयोग करने जा रहे हो तो एक दिन में लेने में कोई परेशानी नहीं है। उसके बाद आते हैं ढाक के फूल। ढाक को हम टेसू भी बोलते हैं, तो आप नेट पे भी सर्च कर सकते हैं और मैं आपको स्क्रीन पे भी इनकी इमेज दिखा दूंगा। आप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं कि ढाक के फूल कैसे होते हैं। ये अलग-अलग नामों से अलग-अलग जगहों पे जाने जाते हैं। इन्हें टेसू के फूल भी बोलते हैं। सूखे हुए फूल होने चाहिए, सूखे हुए फूल। अगर कोई ताज़ा फूल ले रहा है तो वो कम से कम पाँच ग्राम ले। अगर कोई ताज़ा फूल ले रहा है तो वो पाँच ग्राम ले, अगर सूखे हुए फूल ले रहे हैं तो एक ग्राम ले। उसके बाद आप स्वाद अनुसार कि खीर को कितना मीठा करना है तो स्वाद अनुसार आप मिश्री का प्रयोग करें उसमें। और दर्शकों, खीर बनाने में जो दूध का प्रयोग होगा वो गाय का दूध होगा। गाय कोई भी चल सकती है, देसी गाय हो, कैसी भी गाय हो, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद एक बिल फल होता है जो जिसे हम बेल पत्थर भी बोलते हैं, ये भी अलग-अलग जगह अलग-अलग नामों से जाना जाता है। बेल फल होता है तो उसके तीन बीज आपको उस खीर में डालने हैं। खीर कैसे बनाई जाती है आप सभी को पता है। पहले एक बर्तन में दूध हम डाल लेंगे, गाय का जितना भी दूध आपको लेना है। दूध डालने के बाद में हम इक्यावन बीज शिवलिंगी के डाल देंगे, फिर एक चम्मच अश्वगंधा, ढाक के जो फूल हैं एक ग्राम वो डाल देंगे, और उसके बाद तीन बिल फल के जो बीज होते हैं वो डाल देंगे। उसके बाद आप मिश्री नीचे उतार के भी डाल सकते हो, ऊपर भी डाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो सबसे पहले आप जो है इस खीर को तैयार कर लें। तैयार कब करनी है, ये रात्रि के समय करनी है। तो किस समय तैयार करनी है, कैसे लेनी है, उसके विषय में भी हम चर्चा कर लेते हैं। दर्शकों, जो खीर बनानी है वो रात्रि के पूर्णिमा की जो रात्रि होगी, जो नौ बजे की, जो नौ बजे का समय होगा रात में, उससे पहले पहले ये खीर बना के तैयार कर लेनी है। उसके बाद रात को नौ बजे से और बारह बजे तक ये आपको चंद्रमा की रोशनी में रखनी है ताकि इस पे अच्छे से रोशनी पड़ती रहे। आप किसी कटोरे में या थाली में इसे फैलाकर रख सकते हैं ताकि इस पे अच्छे से चंद्रमा की रोशनी पड़ती रहे और उस चांदनी को, उस पॉजिटिव एनर्जी को जो आपको पुत्र प्राप्त कराने में सहायक होने वाली है, उसे ये अच्छे से एब्जॉर्ब कर सके। रात्रि के बारह बजे के बाद में इसे उठा लें और खा लें। जो स्त्री प्रेग्नेंट है वो इसे खा सकती है। दर्शकों, इसमें एक बात ज़रूर ध्यान देनी है। दर्शकों, जो एक खीर खानी है ज़मीन पर आसन लगाकर तब खानी है और इसे खाने के बाद दो से तीन घंटे चंद्रमा की रोशनी में टहलते रहना है उस महिला को। और टहलने के बाद में अगर वो सोती है तो उसे जो बिस्तरा लगाना है वो ज़मीन पे लगाना है। चंद्रमा का पूरा प्रभाव उस स्त्री के गर्भ पे पड़ेगा, ये भी पॉजिटिव, क्योंकि पुत्र प्राप्ति में जो औषधियाँ होती हैं और उन औषधियों के जो गुण हैं वो और जो खिल के आते हैं वो पूर्णिमा को ही आते हैं। और चंद्रमा को औषधियों का देवता भी माना गया है, क्योंकि कोई भी औषधि इनके बिना प्रभावहीन है, इनकी रोशनी के बिना प्रभावहीन है। तो अब बात करते हैं दर्शकों, इस औषधि को कौन खा सकती है, कौन महिला खा सकती है। वह स्त्री जो अभी-अभी गर्भवती हुई है, जो स्त्री अभी-अभी गर्भवती हुई है, यानी कि प्रेगनेंसी के पहले महीने में ही इस औषधि का सेवन करना है। इसके कुछ लिमिटेशंस भी हैं। ये इसकी लिमिटेशन यही है कि आप इसे अगर पहले महीने में नहीं खा पा रहे हैं तो आप इसे दूसरे महीने में नहीं खा सकते, तीसरे महीने में नहीं खा सकते। पहले महीने से मेरा मतलब ये है कि जब एक स्त्री को पता चल जाता है कि वह गर्भवती है, उसके बाद उसके बाद जितनी जल्दी पूर्णिमा आएगी उतना अच्छा है। ठीक है, तो ये प्रयोग पूर्णिमा को ही करना है। जो सोने का बिस्तरा है वो ज़मीन पे लगना है, ब्रह्मचर्य का पालन करना है और, और बाकी जो आपके मन में कुछ डाउट है तो आप कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। तो दर्शकों, अंत में विदा लेते हैं। नमस्कार।